हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हैं? आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। आज हम क्लास ट्वेल्थ का एक टॉपिक लेके चल रहे हैं, logic gate. जरा इसका नाम समझिएगा। लॉजिक का मतलब होता है तर्क करने की क्षमता। तर्क की बात मैं कर रहा हूं, यानी जिस जो बुद्धिमान होते हैं वो तर्क करते हैं। पुराने समय में लोग शास्त्रार्थ करते थे, ठीक है, तो जो तर्क करते हैं वो बुद्धिमान होते हैं। अब अब आपने घर में अपने पेरेंट्स से तर्क करें और अगर वो आपको डांटें तो आप मेरा वीडियो दिखा दीजिए कि उसमें बताया गया था कि तर्क जो करते हैं वो बुद्धिमान होते हैं। तो मैं तर्क के बारे में बात कर रहा हूँ, कुतर्क नहीं बता रहा हूँ कि कुतर्क आप करें, लॉजिक होना चाहिए। और गेट का मतलब होता है आने जाने का रास्ता। देखिए, एटम्स की खोज हुई, डाल्टन का एटॉमिक मॉडल आपने पढ़ा। इसके बाद इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की खोज हुई। उसके नेचर के बारे में हमने जाना कि भाई कुछ चार्ज पार्टिकल होते हैं, उनका अपना चार्ज होता है, उसकी खोज की हमने। उसका जो इफेक्ट होता है, उसके प्रभाव को हम जाने जाना कि भाई चार्ज का क्या महत्व होता है, उसके पास कौन कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं, उनकी हमने खोज की, ठीक है। फिर इलेक्ट्रॉन को रखा एक जगह तो देखा एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट वो कर रहा था, उसमें कोई चार्ज हम लेकर के आए, दूसरा टेस्ट चार्ज लेकर के आए तो उसमें फोर्स लगा, तो हमने देखा इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स भी लगाता है। हमने उसका यूज़ किया आपने कहीं ना कहीं कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट में। इसके बाद हमने उसको एक तार में चलाने की कोशिश की इलेक्ट्रॉन को, तो करंट फ्लो होने लगी। करंट फ्लो ही तो चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो गया। ये सब उत्तरोत्तर विकास हुआ है। जब इसके बाद हमने कहा भाई एक तार में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, पचास इलेक्ट्रॉन, हजार इलेक्ट्रॉन चला रहे हैं, तो हमने एक सेमीकंडक्टर बनाया जिसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन एक साथ रख दिए, बहुत सारे होल्स एक साथ रख दिए, उन्हें जोड़ दिया, पीएन जंक्शन डायोड बना दिया। फिर हमने उसको फॉरवर्ड बायस में लगाया, कभी रिवर्स बायस में लगाया, यानी अपने हिसाब से हम उसको चला रहे थे इलेक्ट्रॉन को। अब हम चाहते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स जहां से जाएं, एक ऐसा सिस्टम बनाएं कि उसको एक बुद्धि दे दें कि वो अपने आप काम करे। अभी तक क्या हो रहा था कि हमको साथ चलना पड़ता था उसकी, वोल्टेज कम करो, ये करो, वो करो। अभी हमने कहा कि एक सिस्टम को हो हम ऐसा बनाएं जिसमें हम इनपुट लगा दें और उसको एक बुद्धि दे दें, उसको एक सोचने की क्षमता दे दें कि भाई ऐसा हो तो ऐसा करना और ऐसा हो तो ऐसा मत करना, और वो अपने आप वो करने लगी। तो वो एक हमने इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाए जिनको हमने सोचने की क्षमता दे दी, उनको हम logic gate कहते हैं। अब यहां पर पहले तो दो प्रकार के सिग्नल होते हैं। एक होता है एनालॉग सिग्नल, एनालॉग सिग्नल और एक होता है digital signal, digital signal. Analogue signal क्या होता है? जिसमें वोल्टेज हमेशा वेरी करता रहता है। मतलब मान लिया कि ऐसा वोल्टेज हो रहा है या ऐसा वोल्टेज हो रहा है, लगातार वेरी कर रहा है, तो इस प्रकार के सिग्नल क्या होते हैं? एनालॉग सिग्नल होते हैं। ठीक है, डिजिटल में क्या होता है? अब इसमें दिक्कत क्या है? सर डिजिटल में क्या होता है? डिजिटल में दो पोजीशन सिग्नल की होती है, या तो सिग्नल ऑफ होगा या तो सिग्नल ऑन होगा। यानी कि मैं अगर ऑन को ये दिखा देता हूं ऑन, और ऑफ को ये दिखा देता हूं, ऑन को ये दिखा देता हूं, ऑफ को ये दिखा देता हूं, तो ऑन को यहां पर हम जब कहेंगे तो ऑन का मतलब वन हम लिखेंगे कि सिग्नल ऑन है। इसका भी क्या जो है, इसकी जरूरत क्या पड़ी भी बताया जाएगा। और ऑफ का मतलब यहां पर हम लिखेंगे दो, जीरो, सॉरी, मतलब दो इसकी स्टेट हमने दिखाई, या तो जीरो स्टेट यानी ये वन स्टेट है इस सिग्नल की, या तो जीरो स्टेट है। अब एनालॉग सिग्नल और डिजिटल सिग्नल में अंतर क्या है भाई? आपने देखा होगा आजकल जितने भी डिश टीवी ये सब आप देखते हैं, जितने भी कंप्यूटर सिस्टम हैं, उसमें सब में डिजिटल सिग्नल यूज किए जाते हैं, एनालॉग सिग्नल यूज नहीं किए जाते। क्यों भाई? देखिए, हम जो बोलते हैं वो एनालॉग सिग्नल है, हम टेलीविजन देखते हैं एनालॉग सिग्नल है, क्योंकि हमको बोलने में हमारी आवाज़ में वेरिएशन होना है। भाई किसी से हम बात बड़े प्यार से करते हैं और कैसे हो कैसे हो, अरे भाई हमने आपसे बात की थी, ऐसे बोलते हैं। और किसी से खड़ंग या तो यस या तो नो, ठीक, वो डिजिटल सिग्नल होते हैं। ठीक है, देखिए मान लिया कहीं पर आपने किसी को एक इंस्ट्रक्शन दिया कि भाई देखो ऐसा है, किसी फिल्म हॉल में एक, एक इंस्ट्रक्शन दे दिया आपने उस गेटमैन को कि देखिए जिनके सर में बाल हों उनको जाने देना अंदर, और जिनके सर में ना हो उन्हें मत जाने देना। ठीक है, तो वो क्या करेगा, बाल वाले को जाने देगा और ना बाल वाले को नहीं जाने देगा। वो तो आपका हो गया डिजिटल। अब मान लिया उसमें हम पहुंच गए, ऐसे क्या करेगा वो डिसाइड नहीं कर पाएगा कि ये बाल वाला समझे कि ये वाला समझे, समझ में उसको नहीं आएगा, तो यहां पर वो कंफ्यूज हो जाएगा। तो एनालॉग सिग्नल क्या करता है, वो कंफ्यूज करता है, क्योंकि वोल्टेज हमने कहा भाई वोल्टेज आवे तो जी वन लिख देना, वोल्टेज ना आवे तो जीरो लिख देना, लेकिन वोल्टेज डिम आवे तो क्या कर देना, अब उसको आना कहें या ना आना कहें। तो हम डिजिटल सिग्नल आजकल यूज करते हैं, उसकी दो स्टेट है, ऑन या ऑफ। ऑन में वन लिखेंगे, या मान लिया कहीं कोई चीज हाई है, बैटरी हाई है तो हाई में वन लिखेंगे, बैटरी लो है तो उसको जीरो लिखेंगे। तो यहाँ दो स्टेट होंगी, यानी कि एनालॉग सिग्नल क्या होता है, जहां पर वोल्टेज लगातार वेरी होता रहे वो एनालॉग सिग्नल है, जो कि टेलीविज़न वगैरह में यूज़ किया जाता है। भाई टेलीविज़न में जो आवाज़ हमारी आती है कि जो एक्सप्रेशन हमारे आते हैं उसमें कहीं रोने वाला सीन भी है, कहीं डांटने वाला भी है, कहीं मोगैम्बे वाला भी सीन भी है, कहीं बड़ा प्रेम मोहब्बत का सीन भी है, तो उसमें आवाज़ को वेरी करना पड़ता है। तो वहाँ एनालॉग सिग्नल होता है। और डिजिटल में मतलब ऑन या ऑफ, ठीक, या तो आर या तो पार, ठीक है। तो ये तो हो गया, ये दो प्रकार के सिग्नल के बारे में हम बात करेंगे, करेंगे मतलब कर दिया है। तो हम डिजिटल सिग्नल में अब पहुंच गए हैं। देखिए इसमें होगा क्या कि इसमें एक डिवाइस हम लेंगे, ये एक डिवाइस लेंगे, इसको हमने सोचने की क्षमता दे दी है, जिसको मैं गेट बता रहा हूं, logic gate. मैंने एक डिवाइस ली है जो कि ज़्यादा सेमीकंडक्टर से बन के बनता है। अब वो इंजीनियरिंग का काम है, कैसे बनाया जाएगा, कितने पीएन लेंगे, कैसे उसको जोड़ेंगे, कहाँ से उसकी जो है स्विच निकालेंगे, वो बात की बात है। यहाँ पर क्या होगा, दो इनपुट होंगे या एक इनपुट होगा। यहाँ पर ये क्या होंगे, इनपुट सिग्नल होंगे, इनपुट सिग्नल होंगे, निवेशी सिग्नल, हिंदी में क्या कहेंगे इसको, निवेशी सिग्नल कहेंगे। ए और बी दो इनपुट सिग्नल है और आउटपुट हमेशा एक होगा। ये वाई मान लीजिए, ये आउटपुट सिग्नल होगा, यानी एक इनपुट होगा और दो इसमें, सॉरी दो इन, दो या एक जो भी हो इनपुट होगा और ये आउटपुट होगा। और यहां पर ये ये logic gate है, यहां पर उसको हम तर्क करने की क्षमता देंगे कि भाई साहब ये आवे तो इन्हें जाने देना, ये आवे तो इन्हें जाने देना, दोनों आवे तो न जान, मत जाने देना। बता दिया हमने कि एक एक करके आए तो जाने देना, दोनों एक साथ आए रोक देना, दोनों एक साथ आए जाने देना, एक एक आए तो मत जाने देना। तो ये उसको सोचने की हमने क्षमता दी है, ठीक है। अब यहां पर जो हम डिजिटल सिग्नल जो वेव के द्वारा बना रहे थे, जरा उसको पहले आप समझ लें, फिर हम गेट्स में पहुंचते हैं। यहां पर हमने कहा भाई जीरो एक स्टेट होगी, मतलब कहीं पर zero one one zero one zero one लिखा हुआ है, इसे आप जो है वेव के द्वारा दिखाइए। तो हम करेंगे क्या इसको, देखिए इसको बनाने का तरीका क्या होता है। ये लेवल जीरो का है, ये लेवल वन का है, ये वन का लेवल है। तो पहले जीरो, तो यहां से यहां तक जीरो गए हम, ठीक है। ऐसे थोड़ा सा दिक्कत आपको क्रिएट होगी, इसको ऐसे ना समझिएगा। ये जीरो, ठीक, इसके बाद ये लाइन कोई मतलब नहीं है, ये वन यहां तक, फिर वन यहां तक, फिर वापस लौट के आ गए, फिर जीरो यहां तक, फिर जीरो, फिर हाई पहुंच गए, फिर वन, फिर लो आ गए, फिर जीरो, फिर हाई चले गए, फिर वन, ठीक है। तो यानी ये एक तरीके से इस प्रकार से इसका टाइम के हिसाब से इसकी ये चौड़ाई है, ये चौड़ाई है, ये समझ लीजिए आप, ठीक। तो पहले जीरो, ये, फिर ये वन, फिर ये वन, फिर ये जीरो, फिर ये वन, फिर ये जीरो, फिर ये वन। तो इस प्रकार से अगर कोई, इसको बाइनरी नंबर कहते हैं, जीरो और वन को बाइनरी नंबर कहते हैं, द्विआधारी नंबर कहते हैं। तो जब भी ऐसा कोई नंबर दिया होगा तो इस प्रकार से इसको हम शो करेंगे। इसको हम वेव डायग्राम कहते हैं, वेव डायग्राम कहते हैं, या बॉक्स वेव भी कहते हैं। इनको क्या कहते हैं? बॉक्स वेव भी कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर तीन प्रकार के बेसिक गेट्स बनाए गए, तो उन गेट्स के बारे में समझ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इलेक्ट्रॉनिक सर्किट की, बिल्कुल एक रीढ़ की हड्डी जो है वो ये गेट्स हैं। देखो गेट्स होते कितने प्रकार के हैं, उनके इनपुट और आउटपुट के हिसाब से कितने कैसे इनपुट होगा, निवेशी सिग्नल होगा, कैसे आपको बाहर सिग्नल मिलेगा, उसके आधार पे गेट्स को छह तरीके से बांटा गया है। मेन तीन तरीके से बांटा गया है, दो तीन। एक आपका होता है OR gate, एक होता है AND gate और एक होता है NOT gate. ये तीन प्रकार के गेट होते हैं, एनओटी सब कैपिटल लिखे जाएंगे, OR gate, AND gate and NOT gate, ठीक है। अब जो और को मना कर दे, और की बात ना माने, वो NOR gate हो गया। और को निगेट कर दे, वो NOT gate हो गया। जो AND को निगेट कर दे, ना माने, वो NAND Gate हो गया, ये उसकी बात नहीं मान रहा है, ठीक है। और एक एक्सक्लूसिव OR gate होता है, उसको जॉर गेट भी कहते हैं, एक्स ओ आर लिखा जाता है, ये बाद में बात करेंगे। तो हम हर गेट में तीन चीजें यहां पढ़नी पड़ेंगी। एक तो इसमें पढ़ना पड़ेगा इसका Boolean expression, Boolean expression. George Boole साहब ने एक अलजेब्रा बनाई थी, उसमें दो नंबर्स के बीच में एक, एक, एक लॉजिकल रिलेशन बताया था उन्होंने। तो एक तो Boolean expression इसमें दिखाना पड़ेगा, एक हम सबके सिंबल दिखाएंगे कि भाई इसका सिंबल क्या होगा, एक इसका सर्किट डायग्राम बनाया जाएगा। तो यहां पर ये जितने भी गेट्स हैं इनका Boolean expression बताना पड़ेगा, सिंबल बताना पड़ेगा, सर्किट डायग्राम और इसका वेव फॉर्म। अब हम बात करने जा रहे हैं OR gate की। बेसिक तीन गेट्स होते हैं, ये बेसिक गेट्स हैं, ये बेसिक गेट्स कहलाते हैं, ये तीन गेट्स होते हैं बेसिक गेट्स। फिर इनकी बात जो ना माने, अब आप कहेंगे साहब नॉट की बात नहीं मान रहे आप, नॉट खुद ही बात नहीं मान रहा है, तो बात ना मानने के ऊपर ना मानने वाली बात कहां से आ जाएगी, ठीक है। और ये NAND Gate एक्चुअली में ये बाद में बताया जाएगा, ये यूनिवर्सल गेट कहलाता है, यूनिवर्सल गेट कहलाता है। इसकी सहायता से, NAND Gate की सहायता से और, AND और NOT gate बनाए जा सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करने जा रहे हैं एक एक गेट्स की। पहले हम तीन बेसिक गेट्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसका हम एक एक्सप्रेशन लिखेंगे, उस एक्सप्रेशन से समझ में आ जाएगा कि आखिर ये लफड़ा क्या है, ठीक है। एक सेकेंड, सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं एक बेसिक गेट की, OR gate के बारे में बात करने जा रहे हैं, ठीक है। OR gate में क्या होता है, दो इनपुट और एक आउटपुट होता है, यानी यहां कितने इनपुट होते हैं, टू इनपुट सिग्नल होते हैं, ये होते हैं, मतलब ये आपको याद करना पड़ेगा। और वन जो है वो आउटपुट सिग्नल होता है, आउटपुट सिग्नल होता है, ठीक है। सबसे पहले इसका इनपुट सिग्नल का हम नाम क्या लिखेंगे, ए AND बी, और आउटपुट सिग्नल का नाम क्या लिखेंगे हम, वाई। तो इसका Boolean expression कैसे लिखा जाता है, Boolean expression देखिए जो और होता है, आप अगर मॉडर्न अलजेब्रा पढ़ी होगी आपने, तो यूनियन को और लिखते हैं या प्लस को और लिखते हैं, तो हम लिखेंगे ए और बी इक्वल्स वाई। पढ़ेंगे इसको क्या पढ़ेंगे, ए, ये बीच में प्लस नहीं पढ़ेंगे, और बी इक्वल्स वाई, ये ऐसे पढ़ा जाता है, ठीक है। अब इसमें एक Boolean expression साथ में एक स्टेटमेंट याद कर लीजिएगा कि यहां लिखेंगे we have a signal, we have a signal if either A or B have signal, have signal. नाम से लग रहा है आपको, अपने आप याद हो गया कि भाई हमारे, हमको सिग्नल मिलेगा, यानी करंट मिलेगी, वोल्टेज मिलेगी, जब ए और बी किसी में भी सिग्नल होगा। सिग्नल का मतलब वोल्टेज के वेरिएशन, सिग्नल का मतलब होता है हम जब बोलते हैं, हमारी साउंड वेव जो है वो हमारे माइक्रोफोन में जब जाती है तो वो वोल्टेज में कन्वर्ट होती है, वोल्टेज के फ्लक्चुएशंस होते हैं, वो सिग्नल होते हैं, वो सिग्नल यहां पर इनपुट कराए जाएंगे और उधर हमको आउटपुट मिलेगा। तो हमने कहा we have a signal if either A or B have a signal, मतलब ए और बी किसी में भी सिग्नल हो, किसी में भी सिग्नल हो, हमें सिग्नल उसका मिलेगा। अब आपको यहां पर अगर circuit diagrams ना भी बनाए तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन circuit diagrams बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसका सिंबल। तो एक तो हो गया आपका, पहली चीज हमने क्या बताई, Boolean expression, और ये इसको आर्ग्यूमेंट कहा जाता है, इसको कहते हैं आर्ग्यूमेंट। इस सब में एक आर्ग्यूमेंट जरूर लिख दीजिएगा। आर्ग्यूमेंट से ये हो जाता है कि आपको क्लियर हो जाता है कि हमको सिग्नल, मैं बिना डायग्राम के आप समझ जाएंगे कैसे बनाया जाएगा, ठीक है। अब हम बात करने जा रहे हैं इसका सिंबल क्या होता है, OR gate का सिंबल क्या होता है। दूसरी बात आएगी इसका सिंबल, इसका जो सिंबल होता है वो ऐसे बनता है, ये इसका सिंबल होता है। यहां दो इनपुट हैं, ए और बी, दो इनपुट हैं और एक आउटपुट मिलेगा। इसको बीच में चाहो तो इसका नाम और लिख दो, अदरवाइज ये सिंबल हो इसका, इसको कहते हैं इसका सिंबल, ठीक है। दूसरा चीज इसकी बनाई जाएगी, अगली बात, इसका सर्किट डायग्राम। कुछ बुक्स में सर्किट डायग्राम नहीं बना होता है, आप बना लीजिएगा सर्किट डायग्राम। देखिए इसमें होगा क्या कि एक आपका ये वाली एक बैटरी लगी हुई है, ये है, यहां पे गए, यहां पर हमने दो रास्ते करंट के दे दिए, एक ये स्विच लगा दिया, एक ये स्विच लगा दिया, और यहां पर हमने अपना एक बल्ब लगा दिया जहां सिग्नल हमको चाहिए, यानी ये ए है, ये बी है और ये वाई है। तो देखिए इसमें अगर हम यहां से बैटरी से करंट जा रही है और इसको ऑन कर दें तो क्या होगा, इसको ऑफ कर दें तो करंट इधर चली जाएगी। अच्छा ठीक, इसको ऑफ करिए, इसको ऑन करिए, करंट इधर जाइए, दोनों को ऑन कर दीजिए तभी करंट जाएगी, दोनों को ऑफ कर दीजिए तब करंट नहीं जाएगी, ठीक है। तो ये सर्किट से हम पता कर सकते हैं कि हमको सिग्नल मिलेगा या नहीं मिलेगा। अदरवाइज जो हमने स्टेटमेंट लिखा कि we have a signal if either A or B have a signal, उससे भी हम निकाल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद चौथी बात आपको याद करनी है, वो है इसका Truth Table. Truth Table एक तो कुछ लोग रटवाते भी हैं, इसको रट भी सकते हो, लेकिन रटने की कोई जरूरत नहीं है। यहां पर क्या होगा, यहां पर ए बी और यहां पे ए आर बी इक्वल्स वाई। देखिए अभी हम बता चुके हैं कि जीरो का मतलब ऑफ, वन का मतलब on, A off B off, दोनों ऑफ हैं तो करंट मिलेगी नहीं मिलेगी, तो वाई भी ऑफ होगा, ठीक। A off B on, A को ऑफ कर दो, बी को ऑन कर दो, तो इस रास्ते से करंट जाएगी तो आपको करंट मिलेगी, यानी कि वन। ए को ऑन कर दो, बी को ऑफ कर दो, करंट मिलेगी, यस। दोनों को ऑन कर दो तो करंट मिलेगी, यस। तो ये आपका हो गया Truth Table. अगर मैं इस डायग्राम को हटा दूं, सर्किट डायग्राम नहीं बनाता हूं, अगर मैं इसमें सर्किट डायग्राम नहीं बनाता हूं तो मैंने एक आर्गुमेंट लिखा था कि we have a signal if either A और बी हैव ए सिग्नल, यानी ए और बी किसी में भी सिग्नल हो तो हमको यहां सिग्नल मिलेगा, मिल गया। अब इसका वेव फॉर्म कैसे निकालते हैं, तो पांचवी बात है इसका वेव फॉर्म बताना। पांचवी बात इसमें बतानी है वेव फॉर्म, वेव फॉर्म या इसको बॉक्स वेव भी कहते हैं, बॉक्स वेव भी कहते हैं। जरा समझिएगा, ये हमने अपना जैसे जो ग्राफ होगा, ये ग्राफ की वर्टिकल लाइंस होंगी हमारे पास, ये वर्टिकल लाइंस ऐसे डॉटेड लाइन आप खींच लीजिएगा किसी और कलर से, एग्जाम में जब आप कर रहे हैं इसको इस प्रकार से समान चौड़ाई खींचिएगा, यहाँ तो कम ज़्यादा हो जाएगा लेकिन आप सेम चौड़ाई की इसको खींचिएगा ऐसे, इस प्रकार से इसको आपने खींच दिया, ठीक है। अब जरा ए के बारे में देखते हैं। ए, ए पहले जीरो है, यहां पर ए इनपुट हो गया, ए जीरो है, ये जीरो हो गया, फिर ए फिर जीरो है, ए फिर जीरो है, ए फिर वन है, ए फिर वन है, ए फिर वन है, ए फिर वन है, ठीक। ये आपका जीरो लेवल है, ये आपका वन लेवल है, ठीक है। बी पे आ जाओ, बी पे क्या है, जीरो है, जीरो है, फिर बी क्या है, वन है, ये वन लेवल ले लो, फिर बी क्या है, जीरो है, ये जीरो लेवल ले लो, फिर क्या है, वन है, ये वन लेवल ले लो, ले लिया आपने, ठीक। अब ये तो आपके क्या हो गए, इनपुट, रटिएगा नहीं, इनपुट सिग्नल हो गए, इनपुट सिग्नल हो गए। जरा आउटपुट पे आइए, ए जब जीरो था और बी जीरो था, ये जीरो लेवल था, ये वन लेवल था, ये जीरो लेवल था, ये वन लेवल था। जब ए जीरो था, लिखना नहीं आपको उसमें, ए जब जीरो था और बी जीरो था तो वाई क्या था, वाई भी जीरो था, तो वाई जीरो हो गया। इसके बाद इस, इस लेवल में वन, फिर वाई वन, फिर वाई वन, तो ये आपका, आपको क्या मिला, वाई, यानी ये क्या है, ये आपका आउटपुट सिग्नल, ठीक है। तो इस प्रकार से OR gate हो गया। आपको जो, अ, सर्किट डायग्राम बनाया गया है, ये बनाइए या ना बनाइए, ये स्टेटमेंट याद रखिए, we have a signal if A और बी हैव ए सिग्नल, ए और बी किसी में भी सिग्नल होंगे तो सिग्नल मिलेगा, ये याद रखिएगा, क्योंकि हर जगह सर्किट डायग्राम नहीं आप बनाएंगे। आपसे हमने कहा OR gate है, बताओ दोनों ऑफ, दोनों ऑन है तो, या एक ऑन है तो, तो हमने कहा OR gate में हमको याद रखा है कि कोई एक भी ऑन होगा सर्किट में तो हमको करंट मिलेगी, हमने कहा ये होगा, ठीक है। तो ये आपका OR gate हो गया, ठीक है। अब जरा देखिए अगला है NOT gate.
क्या क्या आपको बनाना है, एक तो Boolean expression, उसके साथ एक आर्गुमेंट लिख दीजिए, वो अपनी जानकारी के लिए है। इसके बाद उसका सिंबल, इसके बाद उसका सर्किट डायग्राम। दूसरा है आपका NOT gate. NOT gate नाम से लग रहा है ये बात नहीं मानता है, यानी it negates the input, it negates the input, it's it negates the input. Input signal को ये निगेट कर देता है, यानी कि हम जब कहते हैं करंट भेजते हैं, ऑन करते हैं हम सर्किट को, तो वो करंट नहीं देता है, और जब हम स्विच ऑफ कर देते हैं तब करंट देता है। कैसे देता है सर समझिएगा। इसका पहले तो हम बात करेंगे Boolean expression की। Boolean expression की देखिए, इसमें वन इनपुट होता है, इनपुट सिग्नल कितने होते हैं, इनपुट सिग्नल एक और आउटपुट सिग्नल भी एक होता है, ठीक है। इनपुट सिग्नल का नाम क्या देंगे, ए, और आउटपुट को क्या देंगे, बी, ठीक है। तो इसका होगा नॉट ए, इसके ऊपर बाण लगा देते हैं equals Y, not A equals Y. क्या बोलेंगे इसको, नॉट ए इक्वल्स वाई। देखिए अब अगर हम यहां पर सर्किट डायग्राम नहीं बनाते हैं तो दिक्कत तो आपको नहीं होगी, लेकिन जो हम इट निगेट्स वाली बात कर रहे हैं वहां पर आपको कंफ्यूजन की स्थिति क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। इसका सिंबल देखिएगा, पहले सिंबल क्या होता है, इसको ट्रायंगल शेप दे देते हैं, इसलिए पीएन जंक्शन को रिप्रेजेंट करता है। ये इनपुट है, ये आपका इनपुट है, यहां इसको लॉजिक दी गई है, इसको समझाया गया है कि बेटा ऐसा करना कि जब हम स्विच ऑन कर दें तो अंदर मत जाने देना उसको, और स्विच ऑफ कर दें तब जाने देना। हमने इसको तर्क करने की शक्ति दी है, ये हमारी जिम्मेदारी है, ठीक है। और यहां पर एक नॉट लगा दीजिए, नॉट की यही पहचान है, यहां एक नॉट लगा होता है, ठीक है, और ये आपको आउटपुट मिलता है। तो ये इसका हो गया सिंबल। अब आप कहेंगे सब इसका सर्किट डायग्राम बनाइए, क्योंकि सर्किट डायग्राम से ही समझ में आएगा कि एक्चुअली हो क्या रहा है। देखिए इसका सर्किट डायग्राम, इसका सर्किट डायग्राम देखिए, इसमें एक बैटरी है, ये एक आपकी सेल लगी हुई है, बैटरी लगी हुई है, ठीक है। और यहां पर हमको एक आउटपुट चाहिए, बल्ब लगा हुआ है, यहां पर वाई है, ये हमारा क्या है, ये आउटपुट है, ठीक है। अब होगा क्या कि करंट तो जाएगी जाएगी इधर, लेकिन हमने यहां पर क्या किया है कि एक रास्ता यहां बना दिया है और यहां पर हमने एक स्विच लगा दिया है, ये आपका स्विच है, ठीक है, ये आपका ए है, इनपुट। अब जरा समझिएगा, जब इसको ऑन कर दोगे तो current travels the shortest path, तो करंट इस रास्ते से चली जाएगी, यानी वो इधर नहीं जाएगी जब इसको ऑन कर दोगे वन, और जब इसको ऑफ कर दोगे तो ये रास्ता बंद हो जाएगा, करंट इधर जाएगी। अब समझ में आ रहा कि ऑन करने पर करंट यहां क्यों नहीं जा रही है, क्योंकि आपने बीच में एक रास्ता दे दिया और करंट ये शॉर्टेस्ट पाथ की वजह से इधर चली जाएगी। तो ये आपका हो गया सर्किट डायग्राम, वो सिंबल था सर्किट डायग्राम। इसके बाद देखिए इसकी Truth Table, सत्यता सारणी कहते हैं हिंदी में इसको, Truth Table. देखिए ये आपका ए हो गया और ये नॉट ए इक्वल्स वाई। जब ए को हमने जीरो किया, यानी कि इसको हमने ऑफ कर दिया, ये स्विच ऑफ है, तो करंट इधर से जाएगी, यानी यहां पर क्या मिलेगा, वन। और जब इसको ऑन कर दिया तो करंट का ये रास्ता हो जाएगा। अब आपको थोड़ी बहुत करंट जाएगी, वो ठीक है, वो जाने दीजिए, वो हम कंसीडर नहीं करेंगे। करंट का जो शॉर्टेस्ट पाथ होता है, करंट इधर चली जाएगी, तो ये आपका जीरो हो जाएगा। इसीलिए हमने कहा इट निगेट्स द सिग्नल, ये सिग्नल को निगेट कर देता है। ये आपकी Truth Table हो गई। इसके बाद बॉक्स वेव या वेव फॉर्म, वेव फॉर्म या इसको कहते हैं बॉक्स वेव। कैसे बनाएंगे देखिए ध्यान से। पहले तो ये आप वर्टिकल लाइंस बना लीजिएगा, ये ग्राफ में ना हो ग्राफ तो कॉपी बना लीजिएगा। इनपुट में ये जीरो है और ये वन है, ये आपका इनपुट है, ए है, यानी कि इनपुट है। अब आउटपुट कैसे मिलेगा, जब जीरो किया था तो वन और जब वन किया था तो जीरो, तो ये आपका क्या बना, ये आउटपुट बना, ये आपकी बॉक्स वेव है। तो ये NOT gate होता है जो हमारे सिग्नल को निगेट कर देता है, ठीक है। अगला तीसरा गेट है AND gate. ये हम लॉजिक देते हैं उसको, उसको हम समझाते हैं कि बेटा देखो जब ऑफ हो तब जाने देना, ठीक है। अब AND gate के बारे में बात करते हैं। AND gate क्या होता है, AND gate, AND gate अगर इसका हम आर्ग्यूमेंट के सहायता से इसको समझें तो आप लिखेंगे if A and B both have signal then we have the signal, बस ये समझ लीजिएगा। तो पहले तो यहां पर इनपुट सिग्नल कितने होते हैं, यहां पर इनपुट सिग्नल जो होते हैं वो दो होते हैं, उनके नाम हम क्या लिखेंगे, ए और बी, ये नाम लिखेंगे। ये नाम अपनी जानकारी के लिए भी लिख रहे हैं हम, ऐसे जो लिख रहे हैं। और जो आउटपुट सिग्नल इसमें होते हैं, आउटपुट सिग्नल जहां पर हमको करंट मिलती है वो एक होता है जिसका नाम क्या देंगे हम, वाई। ठीक है, इसका अगर हम आर्ग्यूमेंट लिखें याद करने के लिए तो आप लिखेंगे we have a signal, we have a signal if A and B both have signal, both have signal. देखो ये स्टेटमेंट आपको बिना किसी सर्किट डायग्राम के अपने आप आपको जो है लॉजिक दे दिया दिमाग में कि भाई दोनों में सिग्नल होगा तब हमको सिग्नल मिलेगा, ये याद हो गया आपको। ठीक है, इसके बाद इसका सिंबल क्या होता है, देखिए इसमें इस प्रकार से बनाते हैं, ये ऐसे बनता है। ठीक, ये AND gate है, ये इसके अंदर हमने सोचने की क्षमता दी है। यहां दो इनपुट है, इनके नाम क्या है, ए और बी, और एक इसमें आउटपुट है। यहां ये एक गोला ना बनाइएगा, ये AND gate का सिंबल है। अब इसका हम सर्किट डायग्राम लेके चलते हैं, क्योंकि सर्किट डायग्राम आपको ये बताएगा कि एक्चुअल में करंट क्यों नहीं मिल रही है। देखिए ना बनाओ तभी चलेगा, हमने स्टेटमेंट में ऑलरेडी क्लियर लिख दिया है कि both have a signal then we have the signal. देखिए एक्चुअली यहां पर दो स्विच ऐसे लगे हुए हैं, एक ये स्विच लगा है, एक ये स्विच लगा हुआ है, और यहां पर ये बैटरी लगा दी है, और यहां पर हमको करंट चाहिए। ये दो इनपुट है और ये एक आउटपुट है, ये हमने लगा दी है। अब बताइए, देख के बताइए, अगर दोनों को हम ऑन कर दें तो करंट मिलेगी कि नहीं मिलेगी? तब मिलेगी ना, एक को ऑफ कर दो तो करंट नहीं मिलेगी भाई। देखिए सर्किट ब्रेक हो गया है। तो ये आपको क्लियर कर देता है कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, और अदरवाइज आर्गुमेंट से आप अपने आप जान जाएंगे कि यहां पर हो क्या रहा है। अब इसकी जरा Truth Tables देखिए कैसे बनाई जाती है और बॉक्स वेव देखिएगा। अब इसको बनाया कैसे जाता है, वैसे तो ये सेमीकंडक्टर की सहायता से बनते हैं, इसका ये इंजीनियरिंग का कंसेप्ट है, इसकी आपको मतलब फिलहाल सिलेबस से नहीं है। देखिए Truth Tables, सत्यता सारणी कहते हैं इसको, Truth Table. अच्छा, इसका Boolean expression देखिए था, ए और B and B equals Y. ये Boolean expression हम पहले नहीं बताया था। Boolean expression इसका जो होगा वो होगा A and B equals Y. ये AND को रिप्रेजेंट करने के लिए बूल साहब ने डॉट का इस्तेमाल किया था, इनटू का इस्तेमाल किया था। ठीक है, देखिए Truth Table क्या होगी, ये इनपुट हो गया ए, ये इनपुट हो गया बी और ये A and B equals Y. देखिए ए जीरो बी जीरो तो क्या करंट मिलेगी? नहीं मिलेगी, जीरो। ए वन है बी जीरो है, इसको ऑन कर दिया, इसको ऑफ कर दिया, रास्ता पूरा हो गया, नहीं हुआ, जीरो। ये जीरो ये वन, करंट मिलेगी? नहीं, दोनों ऑन तो करंट मिलेगी, यस। ये ट्रुथ टेबल हो गया, ठीक है। अब इसकी बॉक्स वेव आपने आप बना सकते हैं, वेव फॉर्म आपको इतना बताया गया है कैसे बनाया जाएगा। देखिए इसकी वेव फॉर्म बनाने जा रहे हैं, वेव फॉर्म, वेव फॉर्म देखिए ध्यान से, ये आप डॉटेड लाइन खींच दीजिएगा, अपनी जानकारी के लिए ये है आपकी। इसको यहां बनाइए थोड़ा सा, देखिए ये जीरो है, ए का जीरो लेवल, ठीक है, फिर ए का वन लेवल, फिर ए का जीरो लेवल, फिर ए का वन लेवल, ये ये इस प्रकार से कंप्लीट कर देंगे आप। ये जो लाइनें वर्टिकल है इससे कोई मतलब नहीं है, जीरो फिर ये वन फिर ये जीरो फिर ये वन, ये होता है। बी का जीरो लेवल, फिर बी का जीरो लेवल, फिर बी का वन लेवल, फिर बी का वन लेवल। ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, ये आपका इनपुट सिग्नल हो गया, इनपुट सिग्नल। वाई क्या मिल रहा है सभी केसेस में? जीरो है, यहां भी जीरो, आगे भी जीरो, आगे भी जीरो और यहां पर वन। तो ये आपका आउटपुट सिग्नल वाई मिला। तो ये आपके AND gate, OR gate और NOT gate, ये बेसिक तीन Logic Gates हैं। अब इसके बाद बात करेंगे कि इनको कंबाइन कैसे किया जाएगा, इनकी सहायता से कैसे NAND Gate की सहायता से क्या और गेट बनाए जाएंगे। Next video. Okay, thank you. देखिए ये अब बात करते हैं कॉम्बिनेशन ऑफ Logic Gates की। Logic Gates को कैसे जोड़ करके, दो, दो या दो से अधिक गेट्स को जोड़ करके एक नया गेट कैसे बनाया जाए। सबसे पहले हम बात करेंगे NOR gate की। NOR gate के बारे में बात करेंगे। अभी हम थोड़ी देर पहले बता चुके हैं कि which, which negates OR gate, OR gate को मना करता है वो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें होगा क्या कि not after और, और के बाद नॉट लगेगा। एक कंफ्यूजन बहुत होता है कि पहले NOT gate लगा दे फिर OR gate लगा दे, या पहले और लगाए या पहले नॉट लगाए। अब भाई और को निगेट करना है, और की बारे में बात, और की बात नहीं माननी है, तो पहले और बात करेगा ना आपसे, तभी तो उसकी बात नहीं मानोगे। पहले नहीं मानोगे, हमें नहीं मानना, क्या हम जो भी तुम कहोगे नहीं मानेंगे, अभी सामने वाले ने कुछ कहा ही नहीं, ठीक है। तो पहले क्या लगाएंगे, OR gate. इसका दूसरा भी रीजन मैं बता दूं, देखिए OR gate क्या होता है, ये OR gate का सिंबल है, ये पहले OR gate बना, ठीक है। OR gate में क्या है, दो इनपुट सिग्नल है, ए और बी, ठीक है। अब यहां से ये कौन सा गेट है, OR gate है। यहां से एक आउटपुट निकला, इसका नाम दे दिया आपने वाई डैश। इसके बाद, इसके बाद ये जो वाई डैश है ये आगे NOT gate के लिए इनपुट का काम करेगा और यहां पर आपको इनपुट मिलेगा। जरा समझिएगा, अगर इसको पहले आप जोड़ देते, इसको पहले लिख देते, तो यहां इनपुट कितने मिलते, यहां आउटपुट कितने हैं, एक, और ये आपके OR gate का इनपुट बनता, और और को कितने चाहिए, दो, तो यहां से तो एक ही निकला, इसको दो चाहिए, तो ये संभव नहीं है। तो पहले और होगा फिर उसकी बात को निगेट करेगा, ये आपका NOT gate हो गया। ये सिंबल तो बनाया गया इस दोनों को मिलाकर के। अब बनाएंगे कैसे, इसको पहले NOT gate बनाएंगे, ये NOT gate बनाया आपने, फिर यहां आपने, सॉरी पहले OR gate आपने बनाया, इसके दो इनपुट लिखे आपने, यहां पर नॉट लगा दिया, और के बाद नॉट, ये नॉट का सिंबल होता है मेन। अब यहां से वाई निकलेगा, ये आपका मेन आपका NOR गेट का सिंबल है, ये ए है, ये बी है। अब आपको यहां circuit diagrams की जरूरत नहीं है, ये पर्याप्त है क्योंकि पहले आप सब पढ़ चुके हैं। अब इसकी Truth Tables कैसे बनाई जाएगी, सत्यता सारणी, जरा समझिएगा। Truth Tables यहां थोड़ी सी टेक्निक है। मैं पहले Truth Tables बनाऊंगा और से वाई डैश, फिर इसको इसका इनपुट मान के तब वाई बनाऊंगा। देखिए समझिएगा जरा ध्यान से, ये आपका ये ए है, यहां की बात मैं कर रहा हूं, ये बी है, फिर ए और बी क्या मिला आपको, वाई डैश, और वाई डैश को जो निगेट किया उसने वहां आपको क्या मिला, वाई, ये निगेट कर देगा। देखिए यहां की बात करते हैं, अभी हम OR gate का स्टेटमेंट आर्गुमेंट हम बता चुके हैं आपको कि we have a signal if either A or B have a signal. A और बी किसी के पास भी सिग्नल होगा हमको इसका सिग्नल मिलेगा, ठीक है।
समझिएगा, हमने ए को जीरो किया, बी को जीरो किया, हम नॉट की बात नहीं कर रहे हैं, हम केवल और की बात कर रहे हैं। तो क्या हमको सिग्नल मिलेगा? नहीं मिलेगा। अब यहां नहीं मिल रहा है। नॉट क्या करता है, अगर सिग्नल नहीं देते हो यानी कि आप स्विच ऑफ करते हो तो ये क्या करता है, ये करंट ऑन कर देता है, यहां वन मिलेगा। समझ में आई बात? पहले हम OR gate, फिर और को छुपा लीजिए, फिर NOT gate. इसके बाद हमने ए को सिग्नल दिया और बी को सिग्नल नहीं दिया, तो OR gate क्या करेगा, OR gate सिग्नल देगा और NOT gate क्या करेगा, उसको निगेट कर देगा। हमने ए को नहीं दिया सिग्नल, बी को दिया, तो यहां क्या मिलेगा, सिग्नल मिलेगा, यहां जीरो मिलेगा। हमने दोनों को सिग्नल दे दिए, यहां सिग्नल मिलेगा, यहां जीरो मिलेगा। एक सेकंड, अब देखिए ये हमको नहीं दिखाना, हमको तो ये गेट चाहिए, तो हम ये याद रखेंगे zero zero one, one zero zero, zero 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 one zero और वन वन जीरो, ये याद रखेंगे। ठीक है, ये तो हमने बीच में इंटरमीडिएट टेबल बनाई दी, बना दी है OR gate के लिए। अब इसका वेव फॉर्म कैसे बनाया जाएगा, वेव फॉर्म या आपको वेव फॉर्म कैसे बनाया जाएगा, वेव फॉर्म या हमने अभी बताई है, इसका नाम क्या है, बॉक्स वेव। अब इसको अपने आप खींचने की कोशिश करेंगे आप, इसे चीटिंग मत करना, मैं फिलहाल बनाए दे रहा हूं। ये एक दो तीन, ये इससे वाई डैश से कोई मतलब नहीं, वाई लिखेंगे यहां पर। देखो ए पहले जीरो है, फिर ए वन है, फिर ए जीरो है, फिर ए वन है, ठीक, ये ए है। बी में आइए, बी पहले जीरो है, फिर बी जीरो है, फिर बी वन है, फिर बी वन है, ये बी है। ये आपके इनपुट हो गए, इनपुट। आउटपुट कैसे होगा, जब ये जीरो और ये, ये जीरो, तो ये जीरो या वन मिलेगा, ये छुपा लीजिएगा, तो ये वन है, फिर आगे में जीरो है, जीरो है, जीरो है, ठीक है। यानी इस प्रकार से समझिएगा, जीरो वन जीरो वन, ये ए हो गया। बी में समझिए जीरो जीरो वन वन, ये इसका गैप सेम होना चाहिए। वाई में क्या है, वन जीरो जीरो जीरो, ये जो है ये एक, एक हाइट पे आनी चाहिए, ये समझ लीजिएगा। तो ये आपका कौन सा गेट है, ये हो गया आपका NOR गेट। अब बात करते हैं NAND Gate.
NAND gate, not after AND. भाई हमने क्या कहा था कि ये AND gate की बात नहीं मानता, इट निगेट्स AND gate. तो इट निगेट्स AND gate में सबसे पहले क्या होगा, AND gate कोई बात करे कहेगा, वो कहेगा हम नहीं करेंगे ये। ऐसा तो नहीं कि AND gate कुछ नहीं बोला, AND gate आया नहीं बोले, AND gate जो कहेगा हम नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होता है। AND के बाद नॉट लगता है। तो ये बात है NAND Gate, ये नंद गेट नहीं है, NAND gate, not after AND, AND के बाद नॉट लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये AND gate होगा, AND gate, इसमें दो इनपुट होते हैं ए और बी, एक आउटपुट निकलता है वाई डैश, ये इनपुट का काम करेगा। अगर हम पहले NOT gate लगा देते तो NOT gate में आउटपुट कितने होते, एक, और वो जो आउटपुट NOT gate का होता वो AND gate के लिए इनपुट का काम करता, और इनपुट को सॉरी इसको कितने इनपुट चाहिए, दो। अगर आप यहां नॉट लगा देते, पहले नॉट लगाते आप, तो नॉट पे एक आउटपुट होता, ये इसका इनपुट काम करता, तो यानी ये बाद में नहीं लग सकता है। एक तो ये रीजन है, और दूसरी बात ये NAND Gate को निगेट, AND gate को निगेट करता है। तो निगेट कब करेगा, जब पहले AND gate आएगा अपनी बात कहेगा, तब सामने वो बाद में कहेगा भाई हम ये काम नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद ये इनपुट करेगा NOT gate के लिए, ये NOT gate, और यहां पर आपको आउटपुट मिलेगा, ये NOT gate है। <coughs> जब कंबाइंड एक बनाएंगे आप, बनाना ये वाला जो बना रहे हैं, इसमें दो इनपुट होंगे, ये नॉट का सिंबल है और ये वाई मिलेगा, ये आपका NAND Gate है, दो इनपुट, ठीक। अब जरा इसका Truth Tables देखिएगा, Truth Tables देखिए, हम ये इंटरमीडिएट जो वाई डैश है इसका यूज करेंगे, फिर एक और टेबल आप बना लेंगे। देखिए ये ए, ये बी, ये A and B equal Y dash मिलेगा, और फिर फाइनली आपको वाई मिलेगा। AND में हमने क्या कहा था कि we have a signal when both A and B have a signal. जब ए और बी दोनों में, ये आर्गुमेंट याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये आर्गुमेंट आपको बिना किसी डायग्राम के, बिना किसी स्टेटमेंट के आपको याद रखने के लिए दिमाग को तैयार रखेगा कि we have a signal when A and B both have a signal, and लगा हुआ है, तो यानी ए में अगर सिग्नल नहीं है, बी में सिग्नल नहीं है, तो यहां सिग्नल नहीं होगा। पहले इसकी बात मैं कर रहा हूं, ए में सिग्नल है, बी में नहीं है, तब भी सिग्नल नहीं होगा। ए में सिग्नल नहीं है, बी में है, तब भी नहीं होगा, और ए में भी है और बी में भी है तो ये भी है, ठीक। ये तो आपका AND gate हो गया।
नॉट हमेशा उल्टी बात करता है, तो जीरो है तो वन है, जीरो है तो वन है, जीरो है तो वन है, वन है तो जीरो है, ठीक। तो ये आप टेबल छुपा लेंगे, अपनी जानकारी के लिए आपने रखी है, लेकिन एग्जाम में बना दो तो अच्छी बात है, लेकिन फाइनली आप एक और टेबल बनाएंगे, वहां ये वाई को रिप्रेजेंट करेंगे। अब इसका वेव।